चौहान इस समय सुर्खियों में, उनके द्वारा अपनी नई फॉर्च्यूनर को एक युवक को बेच दिया गया और उसके बाद फॉर्च्यूनर की डिलीवरी न देते हुए उसके साथ मारपीट कर दी। इस प्रकरण में एफआईआर दर्ज की गई थी, लेकिन अभी तक पुलिस ने फॉर्च्यूनर को बरामद कर लिया है, लेकिन भाजपा नेत्री को गिरफ्तार करने से पुलिस कतरा रही है।
Agra में भाजपा युवा मोर्चा की मंत्री की गिरफ्तारी न होने से पीड़ित परिवार ने एसएसपी से लगाई गुहार। बता दें कि खंदौली नाव की सराय निवासी भाजपा नेत्री दिव्या चौहान ने अपने भाई के नाम फॉर्च्यूनर कार बेचकर पैसा हड़प लिया, कार देने की जगह मारपीट कर भगा दिया। इस मामले में नेहरू नगर स्थित इंडियन कार बाजार के संचालक रेहान खान निवासी बमरौली कटरा के साथ किया। रेहान का आरोप है कि गाड़ी के सभी दस्तावेज साइन किए, फिर चुपके से आरटीओ में जाकर कार को ब्लैक लिस्ट करवा दिया। अब गाड़ी ट्रांसफर नहीं हो सकती। पुलिस ने गाड़ी बरामद कर ली, पर अब आरोपी अभी खुलेआम घूम रहा है। लगातार आश्वासन के बाद कार्रवाई नहीं हो पा रही। आज फिर लोगों ने एसएसपी कार्यालय पर आकर एसएसपी प्रभाकर चौधरी से मुलाकात की और आरोपियों की गिरफ्तारी की मांग की। साथ ही पीड़ित परिवार का कहना है कि उनके पैसे मिल जाएं या गाड़ी वापस मिल जाए। आरोपियों की गिरफ्तारी नहीं होती तो पीड़ित परिवार का कहना है कि वो जल्दी एसएसपी कार्यालय पर आकर भूख हड़ताल करेगा। अमन गुप्ता, Agra, Samachar 24।
अजीज है, ये प्रकरण 1 तारीख का है। इसमें एफआईआर एसएसपी द्वारा हो गई थी, अभी तक कोई गिरफ्तारी नहीं हुई है। गाड़ी थाने में है और पैसे भी नहीं मिले ना गाड़ी मिली है। इसमें राजा गहलोत और दिव्या चौहान दोनों सम्मिलित थे। हमारी पुलिस प्रशासन से अनुरोध है कि हमारे या तो पैसे दिलाए जाएँ या गाड़ी दिलाई जाए रेहान भाई को।
अमित चौधरी,
और अभी तक किसी कार्रवाई से हम संतुष्ट नहीं है। आते हैं और यहाँ से वहाँ, वहाँ से वहाँ चले जाते हैं।
अमित चौधरी भी 27.5 लाख।
राजा गहलोत ने ये चेक दिए थे, ये चेक 27.5 लाख के, ये चेक उन्होंने बाउंस करा के स्टॉप पेमेंट लगवा दिया है। एक चेक बाउंस हो गया, बाकी स्टॉप पेमेंट लगवा दिया है।
नहीं तो अगर ये कार्रवाई नहीं होती है तो कहाँ क्या करेंगे
अमित चौधरी भी इन्वॉल्व है,
अगर ये कार्रवाई नहीं होती है तो हम सह परिवार भूख हड़ताल पे बैठेंगे साहब।
आप?
अमित चौधरी भी इन्वॉल्व है,
अमित चौधरी भी इन्वॉल्व है, राजा गहलोत, दिव्या चौहान, उसका भाई उपदेश चौहान।
उसका भाई उद्देश्य।
और उन्होंने बोला है कि आप सीओ साहब के पास जाइए, उचित कार्रवाई की जाएगी। आप
तो क्या
क्या मामला है, पूरा मामला बताएं अपना।
भाजपा नेत्री दिव्या चौहान ने मेरे साथ फ्रॉड किया है, पैसे भी ले लिए हैं और गाड़ी भी ले ली उन्होंने।
कितनी रकम थी?
27,25,000 रुपये थी, 2 लाख रुपए का चेक था और 1 लाख रुपए ट्रांसफर में दिए जाते, 30,25,000 रुपये।
टोटल कितना है? अभी कप्तान साहब ने सिर्फ सीओ साहब से आदेश।
जी जी, ये क्या सीओ साहब से मिलिए आप जा करके
कितने दिन पहले एफआईआर हुई थी?
1 तारीख को।
अभी तक पुलिस के द्वारा कार्रवाई से आप संतुष्ट हैं?
नहीं, अभी कोई गिरफ्तारी नहीं हुई है उसमें।
अभी तक कोई गिरफ्तारी नहीं हुई है।
क्या चाहते हैं आप लोग?
बाकी के उनसे मुलाकात होती है, मिलते हैं तो वो कह देते हैं कि दबिश दी जा रही है, कार्रवाई चल रही है। अभी हमारे
हमारे पैसे हमें दिलवाइए।
मतलब क्या चाहते हैं आप लोग?
पैसे हमें दिलवा दिए जाएं या गाड़ी दिलवा दी जाए, मेरी पुलिस प्रशासन से अनुरोध है।
Agra.